वेल्कम तो टेक विजिन सब्सक्राइब आर चैनल वा क्लिकिंग सब्सक्राइब बटन क्लिक वेल बटन अब देख रहें टेक विजन चले शुरू करते हैं दोस्तों आज के वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और विंडोस 10 की बारे में तो दोस्तों आज हम लोग सीखने वाल है कि विंडोस 10 में विंडोस अपडेट को पर्मनेंटली कैसे डिस्टेबल किया जा है यह जो सॉल्यूशन है यह पर्मनेंटली मैं आपको सीखाना जा रहा हूं एक तो होता है हम लोग सर्विसेस से करते हैं वह अलग चीज होता है लेकिन कभी-कभी उससे दोस्तों सबसे पहले हम जानते है कि विंडोस अपडेट क्या होता है तो दोस्तों माइक्रोसोफ हर हपते या हर महने में विंडोस में कुछ फीचर्स लॉंच करते रहते हैं तो जिससे आप उनका मजा उठा सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपका में रैम का में या आपक युका computer slow भी हो सकते हैं और अगर आपका windows pirated है तो और भी ज्यादा मतलब फिर आप उस update को लेकर क्या फाइदा और दोस्तों यहां पर सबसे बड़ी बात है कि windows 10 पे आप सोच रहूंगे मैं वीडियो क्यों बना रहा हूं तो guys मैं windows 10 पे shift हो गया हूं क्योंकि आप सभी को पता होगा windows 7 14 January 2020 को जो है वो एक्सपायर हो जाएगा windows 10 pro यूज कर रहा हूं 64 bit और guys इसमें freak antivirus भी मिलता जिसका नाम है windows defender अगली वीडियो में यह भी जाने हैं कि इसको disabled permanently कैसे क्या जा है बहुत परिशान करता है मतलब blind papers के लिए पतलब है तो अच्छा लेकिन हम लोग के लिए वो कोई उतना काम का नहीं अगर हम लोग third party डालते हैं तो फिर उसका कोई मतलब नहीं रखने का लेकिन हम लोग के लिए तो अच्छा नहीं विकोस jaws का crack delete कर देता हां अगर आपको सही लगे तो आप यूज कर सकते हैं हम लोग group policy editor में ठीक है तो यहां पर हम लोग run में जाएंगे यहां पर type करेंगे gp edit अब यहां पर हम लोग को जाना है अभी डाउन अरो की मदद से एड्मिट्रेटर टेंपलेट अब मैं इसको open करता हूं ठीक है राइटर होते हैं अभी और options आ रहे हैं तो अभी हम लोग को सीधा यहां पर यहां पर W प्रेस करके Windows कंपोनेंट में जाना है यहां पर ओपन कर देते हैं राइट है उससे यहां पर कुछ भी निकरने यहां पर W प्रेस करने यहां पर विंडोज अपडेट इस पर क्लिक्स मुझे थोड़ा दे वीडियो को स्किप करना पड़ा और मैं आपको बताता हूं जैसे कि आपने जैसे जीप इडिट.mst गए है वहां पर क्या कहते है एड्मिनिस्ट्रेट टेंपलेट आपको डूढ़ना है ठीक है टैप से डूढ़ना पड़ेगा वो जो है वो भी कर सकते है लेकिन आपको देखना पड़ेगा फिर उसमें गए उसके बाद विंडोज कंपोनिंग उसके बाद आप विंडोज अपडेट क्लोज है अब इसको ओपन करते है देखें यहां पर एक बाद टैप प्रेस के विंडोज अपडेट ओपन उसके अब यहां पर हम लोग पर चूज कर देखना है तो यह कंफिगर ऑटोमाटिक अपडेट इस पर इंटर करेंगे थेकर राइज मैंने इसको अल्रेडी कंफिगर किया हुए आपका में कंफिगर ऑटोमेटिक अपडेट मेर मेंदिसे वन अंऔर में से अपका म इक कंफिगर न हो आएगा मैंने इसको डिसेवल कर रखा है अक्य अपको अपडेट चाहिए तो आप इसको नौर कंफिगर रखिया या इनेबल रखिया अगश्यी है तो बीसे उसको आपको यहां से आपको तो फिर आपको राइट और लेक्ट से डिसेबल करने और अप्लाई करके अप्लाई करके करने यह जासे आपको मिले आप option पूरा पड़े मतलब क्याता है option पूरा अच्छे से देखिएगा तो आपको यह वीडियो आपको बहुत पसंदाया होगा दोस्तो यह वीडियो प्लीज लाइक किजिए विकॉस बहुत महांत लगी एवीडियो को बनाने में सो गाईस नेर चैनल को भी सब्क्राइब किजिए आप नहे होतों थैंक यू फोर वाचिन मै वीडियों if you like our videos please subscribe our channel for any help or question call krishna gupta at 933-496-3607 email address krishna.gupta14789 at gmail.com thanks